हेलो दोस्तों, इस वीडियो में चार स्टॉक के बारे में बात करेंगे। सबसे पहला जो स्टॉक है वो है v2 retail. यह है v2 retail का डेली चार्ट और यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं जो सुपर ट्रेंड है उसका जो रेजिस्टेंस है उसके ऊपर ये जा नहीं रहा है। तो जब तक ये लेवल्स क्रॉस नहीं होता 67 का लेवल्स, तब तक इसमें क्लियर अपसाइड देखने को नहीं मिलेगा। काफ़ी अच्छा रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है, लेकिन दूसरी बात इसमें यह भी है कि ये कंटिन्यूस डाउन साइड ही जा रहा है। तो ऐसा जो भी स्टॉक रहता है जो कंटिन्यूस नीचे की तरफ जा रहा है उसके लिए बेस्ट ऑप्शन यही है कि जो सुपर ट्रेंड है उस पर जो वीकली चार्ट है वो जब तक पॉजिटिव नहीं होता तब तक ऐड ना करें, यानी कि 97, 97, 98 यानी 100 के ऊपर जब तक v2 retail नहीं जाएगा तब तक ऐड ना करें, क्योंकि ये हो सकता है यहाँ से थोड़ा ऊपर आ जाए, 57 से 67, 77 तक आ जाए, लेकिन उसके बाद हो सकता है दोबारा नीचे जाए और ये कंटिन्यूस नीचे ही जा रहा है। इस वजह से थोड़ा अवॉइड कीजिए, डाउनवर्ड ट्रेंड कंटिन्यू है। अगर buy करना चाहते हैं, बॉटम फिशिंग करना चाहते हैं तो छोटी क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं, लेकिन एक स्टॉप लॉस ज़रूर रखिएगा। स्टॉप लॉस की अगर मैं बात करूँ तो एकदम छोटा स्टॉप लॉस रखिए, जो कि 50.20, 50 रुपीज़ का स्टॉप लॉस आप रख सकते हैं इस काउंटर में। अगला जो स्टॉक है वो है edelweiss. यहाँ पे आज डेली चार्ट पॉजिटिव होता हुआ नज़र आ रहा है, अपर सर्किट लगते हुए ये स्टॉक ऊपर की तरफ जा रहा है। शॉर्ट टर्म टारगेट की अगर मैं बात करूँ तो ये लेवल से एक है जहाँ तक ये स्टॉक जा सकता है, जो कि अस्सी रुपये का है। जाएगा ही ऐसा मैं नहीं कह सकता, लेकिन एटी रुपीज़ शॉर्ट टर्म में जा सकता है। वीकली चार्ट की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप देखिए ये जो रेजिस्टेंस है वो भी एटी रुपीज़ पे है, तो 50 से 80 का एक मार्जिन है जहाँ पे आप थोड़ा खेल सकते हैं, लेकिन कोई ज़्यादा बड़ा अपसाइड देखने को नहीं मिल रहा है क्योंकि इस स्टॉक में भी डाउनवर्ड ट्रेंड चला आ रहा है। जब तक ये लेवल पॉजिटिव नहीं होगा तब तक अपसाइड देखने को नहीं मिलेगा। अभी का जो रेंज है वो काफ़ी बढ़िया रेंज है, यहाँ पे आप चाहिए तो बॉटम फिशिंग थोड़ा कर सकते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म व्यू रखें, शॉर्ट टर्म व्यू ना रखें। एंड स्टॉप लॉस की अगर मैं बात करूँ तो चलते हैं डेली चार्ट पे। ये जो लेवल्स है 41 के आसपास, 41 का एक स्टॉप लॉस आप रख सकते हैं edelweiss में। डेली चार्ट हो चुका है पॉजिटिव, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। वीकली चार्ट पॉजिटिव होता है तो ज़्यादा अपसाइड देखने को मिलेगा। चलते हैं डिश टीवी की तरफ। यह है वीकली चार्ट जो कि पॉजिटिव होता हुआ नज़र आ रहा है। काफ़ी पॉजिटिव बात है इस स्टॉक के बारे में, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि कंटिन्यूस अपर सर्किट लगते हुए ये स्टॉक ऊपर की तरफ जा रहा है। ये जो रेंज है इस रेंज में आके रुकने की संभावना है, जो कि 11 से ये जो लेवल्स है साढ़े दस रुपये से अट्ठारह रुपये का और चौदह पंद्रह रुपये का, ये एक लेवल है जहाँ तक ये स्टॉक जा सकता है। उसके ऊपर ज़्यादा अपसाइड मुश्किल है थोड़ा, बट नीचे में अगर आपने buy किया है तो होल्ड कीजिए। अगर थोड़ा भी downfall दिखता है दोबारा इस स्टॉक में तो आधा बेच के आधा होल्ड कीजिए, क्योंकि यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं कंटिन्यूस ये भी डाउन साइड ही जा रहा है। पेनी स्टॉक बन चुका है, जबकि ये स्टॉक अगर मैं अगस्त 15 की बात करूँ तो एक सौ बीस रुपये पे ट्रेड कर रहा था और उसके बाद से कंटिन्यूस डाउन साइड जा रहा है। बहुत सारा कंपटीशन बढ़ गया है, बहुत सारे और प्लेयर्स आ गए मार्केट में, जिसकी वजह से ये डाउन साइड देखने को मिल रहा है। चौथा जो स्टॉक है वो है nitin spinners लिमिटेड। ये आज के दिन में 53 का अपर सर्किट लग के फिर एंड में टूट गया। नीचे में ये 24 तक गया था, यानी ऑलरेडी डबल हो चुका है ये पैसा। अब आगे क्या करना चाहिए वो हम जानते हैं इस वीडियो में। चलते हैं डेली चार्ट की तरफ। डेली चार्ट पॉजिटिव हो चुका है 34 पे, अभी 52 है। फ्रेश बाइंग की सलाह नहीं होगी क्योंकि यहाँ पे आप देखिए ये भी डाउनवर्ड ट्रेंड है। अगर buy करना है तो वीकली चार्ट देखते हैं। यहाँ पे आप देखिए वीकली चार्ट के जो सब जो रेजिस्टेंस है उसी रेजिस्टेंस पे ये ट्रेड कर रहा है। अभी पूरा हफ्ता बाकी है, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे। फ्राइडे का जो क्लोजिंग होगा वो इसके ऊपर होना चाहिए। अब ये मिस कॉल ना दे इसके वजह से हम हेकेन आशी चार्ट देख लेते हैं। हेकेन आशी चार्ट में अगर मैं लेवल्स देखूँ तो 56.40 यानी 56.50 का अगर क्लोजिंग देता है फ्राइडे के दिन या उससे पहले, बट फ्राइडे का जो क्लोजिंग है वो 56.40 के ऊपर होना चाहिए तो एक अपसाइड देखने को मिल सकता है, उसके पहले नहीं। यहाँ पे रेजिस्ट होके ये स्टॉक दोबारा नीचे भी आ सकता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लियर डाउन साइड ट्रेंड चला आ रहा है, थोड़ा ऊपर आ भी जाएगा लेकिन फिर से नीचे आ जाएगा। लॉन्ग टर्म अगर व्यू है तो फिर ये सभी स्टॉक से दूर रहे, बट edelweiss एक स्टॉक है जो थोड़ा आप ऐड कर सकते हैं। डिश टीवी फ़िलहाल अपर सर्किट पे है तो थोड़ा अवॉइड कीजिए, we to avoid कीजिए। Nitin spinnings already spinners already ऊपर आ चुका है। यहाँ पे अगर आप देखें तो 62 65 का एक रेंज है जहाँ पे ये स्टॉक जा सकता है, उसके ऊपर ज़्यादा जाने की उम्मीद नहीं है। जो भी ये डाउनवर्ड ट्रेंड वाले स्टॉक है वो फ़िलहाल अवॉइड कीजिए। काफ़ी अच्छे अच्छे स्टॉक है जो कम रेट में मिल रहे हैं, बहुत ही बैंक स्टॉक्स है, बहुत सारे बैंक स्टॉक्स हैं और भी काफ़ी अच्छी अच्छी कंपनीज है जिसके स्टॉक आप buy कर सकते हैं। ये सारे स्टॉक्स में अगर आप पैसा डालेंगे हो सकता है थोड़े दिन ऊपर जाए बट फिर वापस नीचे आ जाएगा। लॉन्ग टर्म के हिसाब से अवॉइड कीजिए, अपना पैसा कहीं और दूसरी अच्छी कंपनीज में इन्वेस्ट कीजिए। Thanks for watching this video. Please do subscribe for regular updates.